नमस्कार पे दर्चकों तो अभी रूबरू हुए हैं आपके सामने हिमाचल प्रदेश की बड़ी ताजा ख़बर के साथ तो हिमाचल प्रदेश में करवा चोथ के अफसर पर बड़ा धर्दनाख हासा पेश है है जिसके चलते तीन महिलाओं समित चार लोगों की मौत हो गई है क्या ख़बर रहने वाली है विश्तरित रूप से आपके समक्स जरूर साजा करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले हिमाचल प्रदेश के ताजा ख़बरों को पाने के लिए क्रीपिया चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो करवा चोथ परव पर मंडी के कोटली में दर्दनाख हाथसा तीन महिलाओं सहीत चार लोगों की मौत करवा चोथ परव पर मंडी जिला के कोटली क्षेतर में दर्दनाख हाथसा हुआ है इस सड़क हाथसे में तीन महिलाओं सहीत एक विक्ती की मौत हो गई जबकि अन्य साथ घाइल हो गए घाइलों में पांच महिलाएं और दो पूरुष शामिल है यह हाथसा आज देर शाम को मंडी जिला के विधानसभा क्षेतर सदर के अंतरगत कोटली के पास गाओं धनयारा में पेश आया वहीं बताया जा रहा है कि गाड़ी HP 02M 007-04 में 11 लोग स्वार कहीं जा रहे थे इस दोरान गाओं धनयारा में आचानक गाड़ी दुरघटना गरस्त हो गई जिसमें चार लोगों की मौत हो गई अभी तक मिली जानकारी के अनुसार इस हाथसे में चिंता देवी पत्री नागेश्वर सिंग निवासी हारट डाकघर कोटली चंद्रा देवी पत्नी मनोहर ला निवासी कसान डाकघर साइगलू तहसील कोटली मस राम पुतर नेक राम की मौत हुई है जबकि हाथसे में मारी गई एक अन्य महिला के शब के शिनाखत नहीं हो पाई है तो परमुक रूफ से यही है बड़ी खास कबर की हिमाचल प्रदीश में करवा चोथ परवपर मंडी के कोटली में दर्दनाख हाथसा पेश है है जिसके चलती तीन महिलाओं सहित चार लोगों की मौत हो गई है तो अभी के लिए यही है बड़ी परमुक खावर तो प्रदीश की ताजा खवरों को पाने के लिए करीपया चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद जेहिंग जेहिमाचल